नमस्ते, मैं Dr. Priya Bhave Chittawar आज आपको बताऊंगी टेस्ट ट्यूब बेबी यानी IVF ट्रीटमेंट के पहले कौन सी पांच सावधानियां हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं। जी हाँ, कहा जाता है if you fail to plan you plan to fail. तो पिछले मेरे पंद्रह साल के अनुभव में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे लगता है बहुत महत्वपूर्ण है। IVF के पहले इनकी जानकारी आपको होनी चाहिए और ये सावधानियां यदि आप लेते हैं तो IVF साइकिल में सफलता सुनिश्चित तो नहीं, पर हाँ उसकी संभावना बहुत अधिक बढ़ सकती है। सबसे पहला जो मैं बात करूंगी, जो सावधानी आपको लेना चाहिए IVF साइकिल लेने से पहले, वो है सेंटर का चुनाव। यदि हम अलग-अलग सेंटर्स का डेटा लें तो इसके अंदर सक्सेस रेट में काफ़ी वेरिएशन रहता है। इस वेरिएशन का कारण क्लिनिशियन का अनुभव, वहाँ पर जो एम्ब्रियोलॉजिस्ट हैं उनका स्किल का लेवल, उस लैब में एयर की गुणवत्ता यानी एयर क्वालिटी, किस तरह का मीडिया डिस्पोजेबल्स यूज होते हैं ये, साथ ही साथ IVF के बाद की केयर। कई IVF सेंटर्स जो है वो स्टैंड अलोन सेंटर्स होते हैं और कंसीव होने के बाद वो अपने पेशेंट्स को जो पोस्ट IVF केयर है वो नहीं दे पाते। जब हम सेंटर का आमतौर पे चुनाव करते हैं तो हम ये सोचते हैं कि हमारे घर के पास कोई सेंटर है या हमारी कोई फैमिली डॉक्टर हैं, परिचित हैं, हम उनसे ही ट्रीटमेंट करा लें। परंतु इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि उस सेंटर का सक्सेस का प्रतिशत कितना है। सक्सेस के पीछे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट यदि आप एक फैक्टर मुझसे पूछे तो वो है टीम अप्रोच। हम अक्सर ऐसे सेंटर्स में जाते हैं जहाँ पर अकेला डॉक्टर होता है, वो पूरी ट्रीटमेंट को लीड करता है और पेशेंट जो है वो पूरी तरह उनकी निगरानी में रहते हैं। परंतु वस्तुस्थिति में देखा जाए तो IVF एक टीम एफर्ट है। इस टीम में न केवल क्लिनिशियन परंतु IVF nurse, IVF coordinator, IVF की काउंसलर, साथ ही साथ बहुत इंपॉर्टेंट लैब के अंदर रहने वाले पर्सनल जैसे कि एंड्रोलॉजिस्ट, एम्ब्रियोलॉजिस्ट, इनका सक्सेस में क्लिनिशियन के जितना ही योगदान होता है। IVF की प्रक्रिया में हम पेशेंट को जब प्रिपेयर करते हैं, उनकी काउंसलिंग करते हैं, उनका जो स्ट्रेस लेवल है उसको मैनेज करते हैं, उससे स्ट्रेस कम होकर सक्सेस काफ़ी अच्छा मिल सकता है। साथ ही साथ एम्ब्रियो को हम दो या तीन दिन लैब में कल्चर करते हैं। इस लैब की गुणवत्ता, उस एम्ब्रियोज को बनाने वाले जो एम्ब्रियोलॉजिस्ट हैं उनका स्किल, तो सबसे बड़ी सावधानी है IVF सेंटर का चुनाव जो है वो सावधानी से करें, क्योंकि ये जो सेंटर है इसके चुनाव से ही काफ़ी हद तक हमारी सक्सेस निर्धारित होगी। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट सावधानी है वो है आपकी शारीरिक तैयारी। टेस्ट ट्यूब बेबी की प्रोसेस में डॉक्टर केवल एक कैटलिस्ट की तरह काम करता है, वो केवल एग और स्पर्म को पास लाकर उन्हें कंबाइन करके भ्रूण बनाता है। एग्स भी आपके ही होंगे, स्पर्म्स भी आपके पार्टनर के होंगे, शरीर जहाँ पे ये एम्ब्रियो डाला जाएगा वो भी आपका ही होगा। तो जाहिर सी बात है कि यदि आपकी बॉडी उस एम्ब्रियो को सपोर्ट कर सकती है तभी हमें एक अच्छा आउटकम मिलेगा, वरना हमारा IVF साइकिल फेल हो जाएगा। तो IVF के पहले तीन तरीके से शारीरिक तैयारी बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, यदि आपका वजन ज्यादा है उसे कंट्रोल में लाने की कोशिश करिए, बहुत ड्रास्टिक वेट लॉस मत करिए, परंतु 10 टू 20% बॉडी वेट को लूज करने से आपके साइकिल का रिजल्ट इंप्रूव हो सकता है। यदि आपको ब्लड प्रेशर है तो उस ब्लड प्रेशर को जो प्रेगनेंसी सेफ मेडिकेशंस हैं उनके थ्रू कंट्रोल में लाने की कोशिश करिए। शुगर्स यदि ऊपर नीचे हैं तो उसका भी लेवल पहले ठीक करिए, उसके बाद आप आईवीएफ साइकिल को स्टार्ट करिए। सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट शारीरिक तैयारी होती है यूट्रस की तैयारी। यदि यूट्रस उस एम्ब्रियो को सपोर्ट करने की स्थिति में नहीं है तो एक बहुत अच्छा एम्ब्रियो भी जो है वो इम्प्लांट नहीं होगा और आईवीएफ फेलियर की कंडीशन आ जाएगी। तो यूट्रस की तैयारी में हमेशा देखें कि आपकी यूट्रस की लाइनिंग चेक हो गई है, उसका पैटर्न, उसका थिकनेस प्रॉपर है, आवश्यकता यदि है तो डॉक्टर ने हिस्टेरोस्कोपी या लैप्रोस्कोपी कर ली है और ये सुनिश्चित कर लिया है कि यूट्रस में ऐसा कोई फैक्टर नहीं है जो एम्ब्रियो को चिपकने से रोक सके। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट शारीरिक तैयारी या सावधानी है एग्स और स्पर्म्स की क्वालिटी। एग्स की जो क्वांटिटी है यानी कि जो एएमएच लेवल है या जो ओवेरियन रिजर्व है उसको हम बहुत ज़्यादा बढ़ा नहीं सकते हैं, परंतु एग्स की गुणवत्ता अच्छी हो इसके लिए डेफिनेटली कई केसेस में डॉक्टर कुछ सप्लीमेंट एडवाइस करते हैं। उन सप्लीमेंट से बहुत ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट तो नहीं आता है, पर मैं ये मानती हूँ कि हमारे शरीर में जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हैं यदि हम उनको ठीक करते हैं तो डेफिनेटली हमारे गैमीट्स यानी हमारा एग और स्पर्म बेटर क्वालिटी में रहेंगे और हमारा आउटकम भी जो है वो इम्प्रूव हो सकता है। तीसरी और बहुत इंपॉर्टेंट तैयारी होती है मानसिक तैयारी। आईवीएफ का ट्रीटमेंट बाकी विश्व में जितने ट्रीटमेंट्स हैं उनसे बिल्कुल अलग है। बाकी ट्रीटमेंट्स में जब हम अच्छे डॉक्टर को चूज करते हैं, हम अपनी तरफ से कंप्लायंट रहते हैं ट्रीटमेंट के, तो अक्सर हमें 100% सक्सेस या फिर काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट मिल ही जाता है। परंतु आईवीएफ की ट्रीटमेंट एक इस तरह का ट्रीटमेंट है जहां हम पूरी तैयारी भी करें तो भी सक्सेस का प्रतिशत 50% ही रहेगा। तो आईवीएफ के पहले ही आप मेंटली इस चीज़ के को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार रहें। साइकिल फेल भी हो सकता है, साइकिल सक्सेस भी हो सकता है। हमारी पूरी सावधानियों के बावजूद भी साइकिल फेल हो सकता है। मेरे हिसाब से जो आईवीएफ में फेलियर होता है वो इसलिए नहीं होता कि ट्रीटमेंट 50% सक्सेसफुल है, वो इसलिए होता है कि स्ट्रेस के कारण कपल्स एक साइकिल के बाद ही ट्रीटमेंट को ड्रॉप कर देते हैं और वापस अपने आप को खड़ा ही नहीं कर पाते ट्रीटमेंट के लिए। चौथी और बहुत इंपॉर्टेंट सावधानी हर कपल को लेनी चाहिए वो है आईवीएफ के ट्रीटमेंट के हर चरण की पूरी जानकारी लेना। कई बार हम आईवीएफ तो शुरू कर देते हैं, हमें पता ही नहीं होता इससे हमारी नॉर्मल लाइफ कितनी डिस्टर्ब होगी। डॉक्टर हमें बताते हैं कि रोज सोनोग्राफी के लिए आना पड़ेगा, पर उसमें कितना समय वेट करना पड़ेगा। कई बार हार्मोनल टेस्ट होते हैं जिनके लिए हमें वेट करना पड़ता है। यदि हमें इसकी जानकारी नहीं है तो हम अपने वर्क प्लेस पर, अपने घर पर ट्रीटमेंट के साथ साथ जिम्मेदारियां अपनी निभा नहीं पाते हैं और इससे बहुत स्ट्रेस होता है। कई बार हस्बैंड दूसरे शहर में काम करते होते हैं, उनका ये इमेजिनेशन रहता है कि हम केवल एक दिन के लिए आएंगे, सैंपल देंगे और चले जाएंगे। जब उन्हें ये बताया जाता है कि उन्हें ज़्यादा दिन रहना पड़ेगा, एक सैंपल फ्रीज करने की भी आवश्यकता होगी, एम्ब्रियोज का डिस्कशन भी उनके साथ होगा, तो वो इसके बारे में बिल्कुल अनभिज्ञ रहते हैं। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है आईवीएफ की जो साइंटिफिक जानकारी है, सक्सेस रेट की जानकारी है, वो तो ठीक है, पर इसके कारण कितना समय जाएगा, कितनी बार हमको क्लिनिक आना पड़ेगा, कितने घंटे का वेटिंग टाइम रहता है, इन सब की जानकारी आपको पहले से होनी चाहिए, जिससे आप इसको प्रॉपरली अपने बाकी चीज़ों के साथ में मैनेज कर सकें। और लास्ट और सबसे महत्वपूर्ण सावधानी वो है डॉक्टर की ट्रीटमेंट के साथ कंप्लायंस। कंप्लायंस यानी आपको जब बुलाया गया है इंजेक्शंस के लिए, दवाइयों के लिए, आप उसी समय पे प्रस्तुत हो। IVF के ट्रीटमेंट में इंजेक्शंस का टाइम, ट्रिगर इंजेक्शन का टाइम, पिकअप का टाइम, ये बहुत ही सैक्रोसैंक्ट होते हैं, यानी इसको हम एक मिनट भी इधर उधर नहीं करना पसंद करते। साथ ही दवाइयों का जो टाइम है, यदि आपको बताया गया है कि आठ बजे, दो बजे, दस बजे दवाई लेनी है, आपको लेनी ही है, ये एक पत्थर की लकीर है। इसको हमने यदि मिस किया, डिले किया, तो इसके जो परिणाम है वो हमारे अगेंस्ट जा सकते हैं, हमारा साइकिल डिस्टर्ब हो सकता है। तो आपने ये देखा कि IVF के ट्रीटमेंट के पहले कुछ ऐसी सावधानियां हैं जिनको लेने से एज अ डॉक्टर मुझे लगता है कि आपका सक्सेस रेट ऑप्टिमाइज हो सकता है, आपका स्ट्रेस लेवल कम रहेगा और डेफिनेटली जो हम सबका सपना होता है कि एक स्वस्थ बच्चे के माँ-बाप आप बन पाएंगे। धन्यवाद।